जय किसान दोस्तों, मैं choudhary naresh आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे इस छोटे से यूट्यूब परिवार में। दोस्तों आज की इस video में हम बात करेंगे कि अगर हम भैंस के साथ नया dairy farm शुरू करना चाहते हैं तो हमें कितने लीटर वाली भैंस खरीदनी चाहिए। अक्सर कमेंट देखने को मिलता है कि सर हम dairy farm शुरू करना चाहते हैं, हमें 15 लीटर या 15 लीटर प्लस डेली दूध देने वाली भैंस खरीदनी है। या फिर आप अगर हमारे पुराने व्यूअर हैं, हमारे चैनल से काफ़ी दिनों से जुड़े हुए हैं, तो आपको पता होगा कि हम प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना के भी देते हैं लोन के लिए। तो उस प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो बनवाते हैं हमारे किसान भाई, युवा साथी, उसमें भी हमारे साथियों की डिमांड ये रहती है कि सर हमने 15 या 15 लीटर प्लस वाली भैंस खरीदनी है। तो दोस्तों आज की इस video में आपको बताने वाला हूँ, कंपैरिजन करके बताऊँगा कि 15 लीटर से कम वाली भैंस में हमें क्या फ़ायदे हैं, 15 लीटर से प्लस वाली भैंस में हमें क्या फ़ायदे हैं, कौन सी भैंस हमारे dairy farm के लिए लॉन्ग टाइम के लिए सही रहेगी, कौन सी भैंस में डेली कितना खर्चा होता है, कितना मुनाफा होता है, ये सारी बातें आज की इस video में आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आप एक नया dairy farm शुरू करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ताकि आपको भैंस खरीदने के जो आपका कन्फ्यूज़न है उसमें आपको कहीं ना कहीं कन्फ्यूज़न दूर करने में मदद मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आपको समझने में आसानी हो सके इसलिए इस video में मैंने 4 से 5 पॉइंट रखे हैं। मैं पॉइंट वाइज आपको बताऊंगा कि कौन सी भैंस आपके लिए सही हो सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले जो हमारा पॉइंट है वो है अवेलेबिलिटी, यानी उपलब्धता का। कि दोस्तों अगर हम dairy farm शुरू करना चाहते हैं, हमें 15 प्लस लीटर की भैंस चाहिए, तो क्या हमें वो आसानी से मिल पाएगी? तो दोस्तों यहाँ मैं बताना चाहूँगा कि अगर मान लीजिए आप एक या दो भैंस खरीदना चाहते हैं तो आप आसानी से 15 प्लस वाली भैंसें खरीद सकते हैं। आप थोड़ा सा घूम फिर के अपने लिए भैंस खरीद सकते हैं। लेकिन आपको एक ज़्यादा क्वांटिटी में भैंस चाहिए, 15 प्लस की भैंस अगर आपको ख़रीदनी है तो दोस्तों आपको काफ़ी दिक्कत आएगी, क्योंकि दोस्तों रियलिटी ये है कि 15 लीटर या 15 लीटर से ज़्यादा दूध देने वाली भैंसों की संख्या बहुत कम है। अगर हम रियलिटी की बात करें तो अगर किसी गांव में आप किसी भी हरियाणा का कोई भी एक गांव पकड़ लीजिए, राजस्थान का या कहीं का भी, अगर आप पूरे गांव में घूमेंगे तो आपको 2 या 3 भैंस मुश्किल से मिलेंगी 15 लीटर प्लस वाली, और वो भी अगर अच्छी भैंस है तो कोई किसान अपनी भैंस बेचेगा नहीं। तो अगर हम बात करें 15 लीटर से ज़्यादा दूध वाली भैंस खरीदने की, तो आपको काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, आपको बहुत मुश्किल से भैंसें मिलेंगी। और आपको अगर जो ये हमारे कहते कहाते जो दलाल हैं, जो भैंस बेचते हैं, यूट्यूब पर बेचते हैं, वैसे भी बेचते हैं काफ़ी लोग, कि उनके पास लगभग सारी भैंस पंद्रह लीटर प्लस वाली ही होती है। तो उसमें आपको क्या रहेगा कि भैंस वो तेरह, चौदह, बारह लीटर वाली ही होगी, लेकिन आपको पंद्रह प्लस वाली बना के दी जाएगी। तो ऐसे में दोस्तों आपको पंद्रह लीटर वाली भैंस उपलब्ध होने में काफ़ी मुश्किल रहेगी। और वहीं अगर आप कम दूध वाली लेते हैं, दस से बारह लीटर वाली, तो ऐसी भैंस बहुत सारी हैं। इस कैटेगरी की भैंस, लगभग भैंस आपको इसी कैटेगरी में मिलेंगी, तो आप आसानी से भैंस खरीद सकते हैं इस कैटेगरी में। दूसरा जो पॉइंट है वो है प्राइस का। अब अगर आप दस बारह लीटर वाली भैंस खरीदते हैं तो आपको वो सही प्राइस में मिल भी जाएगी, आसानी से मिल भी जाएगी। प्राइस की बात करें तो लगभग अस्सी हज़ार के आसपास ये भैंस आपको मिल जाएगी। आप अगर आ, किसी मीडिएटर से, दलाल से ख़रीदते हैं तो थोड़ा रेट हाई मिल सकता है, सीधा किसान से ख़रीदते हैं तो इससे कम भी मिल सकता है। लेकिन एक एवरेज प्राइस मैंने बताया आपको, अस्सी हज़ार के आसपास आपको भैंस मिल जाएगी, वो भी आसानी से। और दूसरी तरफ अगर बात करें पंद्रह या पंद्रह प्लस वाली भैंस, तो दोस्तों इसमें क्या है कि आपको भैंस रेयर ही मिलेगी, जो मैंने आपको बताया कि बहुत कम भैंस होती हैं। और अगर आप ऐसी भैंस खरीदना चाहेंगे तो आपको उसका जो रेट है वो ज़्यादा देना पड़ेगा। अगर आप सीधा किसान से ख़रीदते हैं तो लगभग नब्बे हज़ार या लाख के आसपास, और अगर किसी मीडिएटर से ख़रीदते हैं, दलाल से ख़रीदते हैं, तो आपको वही भैंस सवा लाख एक तीस के आसपास मिलेगी, और जो कि असली मायनों में आपको वो पंद्रह लीटर दूध या उससे ज़्यादा देगी भी नहीं, क्योंकि ये भैंस आपको बनाकर दी जाती हैं। जैसे कि मैंने बताया बारह, तेरह, चौदह वाली को एक्स्ट्रा ईटिंग करवा के भैंस आपको बनाकर दे दी जाती है और बाद में वो आपको घर पर जाके उतना दूध नहीं देती। तो तीसरा जो है वो है दूध के ऊपर हम बात करते हैं। तो दोस्तों जो पंद्रह या पंद्रह प्लस वाली भैंस रहेगी उसकी दूध की जो गुणवत्ता है उसमें भी आपको फ़र्क मिलेगा, दूध की गुणवत्ता में कमी आएगी, फैट कम रहेगा, जितना ज़्यादा दूध रहेगा उतना फैट में कमी आएगी। और वहीं अगर दस से बारह लीटर वाली भैंस लेंगे आप तो दूध में फ़ैट भी अच्छी रहेगी, गुणवत्ता भी अच्छी रहेगी, ये सारी चीज़ें आपको देखने में मिलेंगी। चौथा जो पॉइंट है वो है डेली एक्सपेंस का। तो दोस्तों अब क्या है कि डेली एक्सपेंस दोनों भैंसों का अलग-अलग रहेगा। अक्सर सुनने में आता है कि कम दूध वाली भैंस और ज़्यादा दूध वाली भैंस अगर आप लेते हैं तो कहा जाता है कि डाइट दोनों की सेम रहती है, इसलिए कहा जाता है कि आप ज़्यादा दूध वाली भैंस लीजिए ताकि खर्चा सेम रहे और आपको प्रोडक्शन ज़्यादा मिले, इनकम ज़्यादा हो। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता। मान लीजिए दस या बारह लीटर वाली जो भैंस है उसका बॉडी स्ट्रक्चर वैसा होगा, वेट उसका कम होगा, और जो पंद्रह लीटर प्लस वाली है उसका बॉडी स्ट्रक्चर उसके अकॉर्डिंग होगा, वेट उसका ज़्यादा होगा। तो इन दोनों भैंसों का जो खान पान है वो इनके वेट पे डिपेंड करता है। वेट पे कैसे करता है, मैंने पहले एक वीडियो बना रखी है कि गाय या भैंस को दिन में कितना खाना हरा चारा वेट के अनुसार देना चाहिए, वो वीडियो आप देख सकते हैं, ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो दोनों का अगर खर्चे की हम बात करें प्रतिदिन कितना रहेगा, तो दोस्तों वो वीडियो आप देखेंगे, आप आइडिया लगा लेंगे। तो लगभग जितना दूध आपकी भैंस देगी उसका 50% उसके खाने पीने में चला जाएगा। अब 50% के अंदर मैंने लेबर चार्ज, इलेक्ट्रिसिटी और वाटर और जो मेडिकल चार्जेस हैं वो नहीं जोड़े, तो 10% आप और जोड़ सकते हैं, यानी कि 60% खर्चा लगभग इसमें पड़ जाता है। अब दोस्तों जो पांचवा पॉइंट है वो ये है कि हमें फिर भैंस लेनी कौन सी चाहिए, 15 लीटर प्लस वाली या उससे कम वाली। तो दोस्तों यहाँ मैं अपनी खुद की पर्सनल राय अपने एक्सपीरियंस से देना चाहूँगा। यहाँ पर काफ़ी सारे भाइयों की अलग-अलग राय हो सकती है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख सकते हैं, लेकिन मैं जो अपना एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से आपसे मेरी जो ओपिनियन है वो शेयर करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों होता क्या है कि अगर आप dairy farm शुरू करना चाहते हैं तो मेरे अकॉर्डिंग आप ज़्यादा दूध वाली भैंस के बजाय कम दूध वाली भैंस खरीदें, 10 से 12 लीटर वाली खरीदें। ये ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, एक तो आपको आसानी से मिल जाएगी, दूसरा क्या है कि अगर आप 15 प्लस वाली भैंस भी ढूंढेंगे तो उसमें आपको 15 प्लस के नाम पर आपको रेट ज़्यादा देना पड़ेगा और भैंस आपको वही 12-13 लीटर वाली ही मिलेगी, क्योंकि उस भैंस को आज के टाइम में जो धोखाधड़ी और जो चीज़ें हो रही हैं वो क्या है कि उसी भैंस को ओवर ईटिंग या जो इतनी सारी मेडिसिन्स आती हैं देकर आपको 15 लीटर या उससे ज़्यादा निकाल के दिखा दिया जाता है, लेकिन घर पे जाके आपको वही भैंस 11, 12, 13 लीटर दूध देती है। तो 15 लीटर के नाम पर आप अपनी जेब मत कटवाइए, आप 10, 12, 13 लीटर दूध वाली भैंस लीजिए ताकि आपको रेट भी सही मिले और आपको आगे चलकर प्रोडक्शन भी उस भैंस से सही मिले। अब फ्यूचर में क्या दिक्कत आती है कि मान लीजिए आपने 15 प्लस वाली भैंसें खरीद भी ली कैसे न कैसे करके, तो उसमें क्या है कि अगर भैंस दूध देना जब बंद कर देती है तो क्या है कि अगर उस भैंस को आप बेचना चाहेंगे तो क्या है कि उसकी जो मान लीजिए आपने सवा लाख की भैंस ली और वहीं दूसरी तरफ आपने 12 लीटर वाली अस्सी हज़ार की ली, तो जो 45,000 का गैप है वो भैंस जो है मेंटेन नहीं करेगी। अब दोनों भैंस अगर आप ड्राई पीरियड में बेचेंगे, मान लीजिए आपकी भैंस ने दूध देना बंद कर दिया और 2 से 3 महीने की गाभिन है, तो लगभग सेम प्राइस में जाएगी। तो जो 45,000 का गैप है वो 15 लीटर प्लस वाली भैंस कवर नहीं करेगी, तो वहाँ आपको सीधा सीधा 45,000 का नुकसान होगा। अब दोस्तों क्या है कि हम अगर उस भैंस को मान लीजिए एक लाख तीस हज़ार में हज़ार में ख़रीदा है और उसको हम बेचना ना चाहें, हम सोचें कि चलिए इस भैंस को हम आगे हमारे लिए रखते हैं, काविंग करेगी फिर दोबारा हम रखेंगे, तो क्या है कि अगर आप इस चीज़ को करेंगे तो उसमें क्या है कि ड्राई पीरियड में आपको खर्चा पड़ेगा। इसलिए क्या है कि अधिकतर dairy farm में क्या किया जाता है कि जब छः से सात महीने भैंस का दूध ले लिया जाता है तो उसको आधे या उससे जितने भी रेट में जो भैंस बिकती है उस प्राइस में बेच दिया जाता है और नई भैंस ले ली जाती है। तो इस अकॉर्डिंग भी अगर आप देखें तो आप 10 से 12 लीटर वाली भैंस खरीदें, ज़्यादा आपको फ़ायदा रहेगा। अब कल को अगर मान लीजिए आपकी भैंस बीमार होती है या कोई दिक्कत आती है तो भी आपको ज़्यादा जो महंगी भैंस है उसमें ज़्यादा नुकसान होने के चांसेस हैं और जो एवरेज भैंस है उसमें आपको कम नुकसान होने के चांसेस हैं। हाँ, आप 15 लीटर प्लस वाली भैंस रख सकते हैं, ब्रीडिंग के पर्पज़ से रखिए। आप दो भैंस तीन भैंस रखिए, अच्छी भैंस रखिए, उससे आप ब्रीडिंग जो आगे वाली नस्ल तैयार करें उसके लिए वो भैंसें रख सकते हैं। लेकिन अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में भैंस रखते हैं, 20, 30, 50, 100, तो उसमें क्या है कि आप एवरेज मिल्क वाली भैंस रखें, उसमें क्या बीमारियां भी कम लगेंगी और जो उसको मेंटेन करना है वो भी आसान रहेगा। अब अगर आप ज़्यादा दूध वाली भैंस रखेंगे तो उसको मेंटेन करना भी मुश्किल है, और अगर आप लेबर के ऊपर डिपेंड हैं, अब ज़्यादा भैंस रखेंगे तो लेबर आपको रखनी ही पड़ेगी, तो वो भैंसें मेंटेन नहीं हो पाती, उनका खर्चा भी ज़्यादा है, उन्हें आपको mineral mixture देना पड़ेगा, बाईपास फैट देना पड़ेगा, काफ़ी सारी मेडिसिन्स देनी पड़ेगी, जिससे कि उनकी मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा आती है। इसलिए दोस्तों मेरी पर्सनल राय यही है कि अगर आप एक अच्छे स्केल पर dairy farm शुरू करना चाहते हैं 200, 300, 400 भैंसों पे, तो आप मीडियम रेंज रेंज की भैंस लाइए ताकि आप उन्हें सेल करें तो आपको ज़्यादा नुकसान न हो, आपको प्रॉफिट उसमें मिले। हाँ, बीच में आप 10% ऐसी भैंस रख सकते हैं, ज़्यादा दूध वाली सिलेक्टेड भैंसें जो आपके ब्रीडिंग पर्पज़ से आपको काम आएँ। तो दोस्तों ये एक नॉर्मल बेसिक इन्फॉर्मेशन थी, मैंने अपने एक्सपीरियंस के अनुसार आपके साथ शेयर की। आपके अगर कोई राय है, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कहीं ना कहीं अपने डिसीज़न लेने में मदद मिलेगी। आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर दीजिएगा, अपने किसान भाइयों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मैं फिर मिलूँगा एक नए टॉपिक के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।